हेलो एवरीवन, अब हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जो है Ring homomorphism का। ठीक है, अब इसमें हम सपोज कर लेते हैं कि let R and R dash be two rings, कि आर और आर डैश हमने दो रिंग्स ली। Then a mapping, then a mapping phi, हमने एक मैपिंग फाई डिफाइन की। फाई कहाँ से कहाँ तक होगी, आर से आर डैश पे एक मैपिंग डिफाइन की, उसको हम कहेंगे इज कॉल्ड Ring homomorphism. उसको हम कहेंगे कि ये Ring homomorphism है if and only if for all R S belongs to R. ये कंसिडरेशन में लाना है कि आर में से जो भी आर और एस होंगे उनके लिए ये दो कंडीशंस होल्ड करें कि फाई हम आर प्लस एस पे अप्लाई करें तो फाई आर पे सेपरेट हो जाए और प्लस फाई एस पे सेपरेट हो जाए। और इसी तरह से अगर मल्टीप्लाई हम आ, कोई भी दो एलिमेंट आर एस कर रहे हों तो फाई ऑफ आर आ जाए और फाई ऑफ एस आ जाए। Then clearly you can see that phi of R and phi of S belongs to R dash. Okay, phi of R, phi of S belongs to the second ring because it comes after the mapping of phi. ठीक है, तो हमारे पास इस तरह से जो हम, हम डिफाइन करें कि दो हमारे पास रिंग हो, एक मैपिंग डिफाइन करें आर से आर डैश पे, एक रिंग से दूसरी रिंग पे, और उसको homomorphism इस वक्त कहेंगे जब आर प्लस एस पे फाई डिफाइन हो और separate, separate R phi R और फाई एस आ जाए, और फाई आर एस हो तो phi of R into phi of S आ जाए, और हमारे पास फाई ऑफ आर और फाई ऑफ एस जो हैं वो आर डैश से बिलोंग करेंगे। अब इसकी एक अगर एग्जांपल हम देखें, हम सपोज कर लेते हैं कि let R and R dash be two rings, कि आर और आर डैश टू रिंग्स हैं। हमने एक मैपिंग डिफाइन की और मैपिंग किस तरह से डिफाइन की कि फाई आर से आर डैश पे एक मैपिंग है, और हमने कहा कि फाई इस तरह से डिफाइन है कि जब आर पे मतलब फाई लगेगा, मतलब अप्लाई होगा तो वो ज़ीरो डैश आएगा। ठीक है, अब आई आर जो है वो आर का एलिमेंट है और ज़ीरो डैश जो है वो आइडेंटिटी है किसकी, आर डैश की। मतलब ये दो चीज़ें हैं कि आर आर से बिलोंग कर रहा है और zero dash is the identity of R dash. अब हमने इसको शो करना है कि ये homomorphism है। फर्स्ट कंडीशन क्या है कि phi of R plus S अगर हम लें तो हमारे पास किस पे अप्लाई होगा ये, अगर हम किसी भी पे फाई अप्लाई करेंगे तो वो आइडेंटिटी पे मैप होगा, and then by definition of identity we can write it as this one. अब अगर हम ये देखें तो ये क्या हो जाएगा, phi of R plus phi of S.
ठीक है। और अगर हम दूसरी कंडीशन देखें यहाँ से फाई ऑफ आर एस है, फाई आर एस पे अप्लाई हुआ तो आइडेंटिटी आई, आइडेंटिटी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं और देन उसके बाद ये हमारे पास फाई आर के इक्वल है और ये हम इसको लिख सकते हैं फाई एस के इक्वल, क्योंकि आइडेंटिटी तभी आई है जब फाई आर अप्लाई हुआ है तो आइडेंटिटी इसकी आई और फाई एस हुआ तो इसकी आइडेंटिटी आई। दैट मीन्स के both of these are equal. Now we can say that phi is a ring homomorphism, के फाई हमारे पास फिर रिंग homomorphism बन गई। ठीक है, हमने पहले रिंग homomorphism की डेफिनेशन देखी कि रिंग homomorphism कब होगी, जब ये दो कंडीशन सेटिस्फाई करेंगी। उसके बाद हमने एक एग्जांपल देखी जो, अ, मैपिंग डिफाइन इस तरह से हुई हुई थी कि अगर हम आर के एलिमेंट पे फाई को अप्लाई करें तो वो दूसरी रिंग जो है आर डैश उसकी आइडेंटिटी पे मैप हो। हमने क्या कहा कि फाई आर आर से I R R से बिलोंग कर रहा है और ज़ीरो डैश आइडेंटिटी है आर डैश की, क्योंकि इसके हर एलिमेंट उसकी आइडेंटिटी पे मैप हो रहा है। तो हमने फाई आर प्लस एफ के लिए इसको चेक किया और फाई आर एस के लिए चेक किया, ये दोनों कंडीशंस होल्ड कर गई। That means phi is a ring homomorphism.